राम मंदिर से जुड़े RJD के तमाम बयानों के बीच बिहार सरकार के एक और मंत्री का विवादित बयान आया है। राजद नेता सुरेंद्र राम ने श्री राम मंदिर के अक्षत वितरण पर सवाल खड़े किए हैं। RJD नेता ने कहा कि जो लोग आज भगवान राम के नाम पर अक्षत वितरण कर रहे हैं, वे लोग ही आने वाले समय में देश को जलाकर उसकी राख बांटेंगे।
तो सारी संपत्तियों को बेचने के बाद में देश में कहीं कुछ नहीं रहा देश की जनता को देने के लिए, देश को युवाओं को देने के लिए। तो ये जो है ना अक्षत और फूल और कल होकर के देश को जलाने के बाद राख को वितरण करेंगे। देख रहे हैं ना स्थिति, देश के युवाओं को अग्निवीर की आगों में जलाने का ये जला रहे हैं। तो देश के युवाओं की अरमान को जलाने का काम किए।
सुरेंद्र राम बिहार सरकार में श्रम संसाधन मंत्री हैं, लालू यादव की पार्टी से विधायक हैं और ये इकलौते नहीं हैं जो इस तरह के बयान दे रहे हैं। RJD के किसी विधायक को लगता है कि मंदिर मानसिक गुलामी का मार्ग है, तो खुद पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद ने कह दिया कि राम मंदिर का निर्माण नफरत की जमीन पर हुआ है। उधर तेज प्रताप यादव ने कहा कि राम मेरे सपने में आए थे। उन्होंने कहा कि हम 22 तारीख को अबे नहीं करेंगे। इसके अलावा भी RJD विधायकों और मंत्रियों के लगातार विवादित बयान आ रहे हैं। आज RJD मंत्री सुरेंद्र राम ने भी ऐसा ही बयान दिया। श्रम संसाधन मंत्री कोचक और करगहर के दौरे पर थे। इस दौरान वो कई कार्यक्रमों में शामिल हुए। पत्रकारों के सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि देश के तमाम परिसंपत्तियों को बेच देने के बाद अब बीजेपी वालों के पास कुछ भी नहीं बचा है, तो वह अक्षत बांट रहे हैं। वे दावे के साथ कहते हैं कि आने वाले समय में भाजपा के लोग देश को जलाकर लोगों के बीच राख बांटने का काम करेंगे, जिस तरह उन्होंने अग्निवीरों के आग में पूरे देश को जलाया। अब राम मंदिर के नाम पर देश को जलाकर राख बांटने का काम करने जा रही है। इस कार्यक्रम के दौरान मंत्री का स्थानीय कार्यकर्ताओं ने जमकर स्वागत भी किया, लेकिन उनका बयान सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। कुछ लोग यह भी कह रहे हैं कि इसमें मंत्री का कोई दोष नहीं, जब RJD के बड़े से बड़े नेता भी इस तरह के बयान दे रहे हैं तो जाहिर है दूसरे नेताओं के बयान भी इसी तरह के आएंगे। आपकी क्या राय है इस विषय पर कमेंट बॉक्स में बताएं। जुड़े रहिए TV9 Bihar Jharkhand के साथ। धन्यवाद।